नमस्कार दोस्तों, भारत की नौसेना के आठ पूर्व अधिकारियों को कतर में फांसी की सजा सुनाई गई है। आज के वीडियो में हम इस पूरे मामले को सिलसिलेवार धंग से समझने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ ये जानेंगे कि इन अधिकारियों पर क्या केस चल रहे हैं। क्या ये कोई जासूसी कर रहे थे। ये अधिकारी जिस कमपनी के साथ काम कर रहे थे उस कमपनी को भी जानेंगे। और आखिर में ये जानना भी जरूरी है कि क्या इन पूर्व अधिकारियों की जान बचाने का कोई तरीका अब भी बचा हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की जिसको हम मजेदार तो नहीं कहेंगे क्योंकि हमारे मुल्क के आठ नागरिकों का जीवन इस समय संकट में हैं। किन्तु आप वीडियो के अंग तक बने रहेगा क्योंकि पूरी कहानी बेहद रोचक है और अंग तक आपको एक नई जानकारी देगा। सभी पूर्व नौसिना अधिकारियों का भारतिय नौसिना में 20 वर्षों तक का विशिष्ट सेवा रिकॉर्ड था और उन्होंने नौसिना में ट्रेनर सहित महत्वपूर्ण पदू पर काम किया था। यहां हम आपको एक बात और बताना चाहेंगे कि साल 2019 में कमांडर पूर्णेंदू तिवारी को प्रवासी भारतिय सम्मान से सम्मानित किया गया जो प्रवासी भारतियों को दिया जाने वाला सर्वोच सम्मान है। उस समय एक पोस्ट में दोहा स्थित भारतिय दूतावास ने कहा था कि कमांडर तिवारी को ये पुरसकार विदेश में भारत की छवी बढ़ाने के लिए दिया गया है। अब सवाल क्या उठना है कि यदि इन सभी ने नौसेना में इतना विशिष्ट कार्य किया है तो ये सभी लोग कतर में क्या कर रहे थे। रिपोर्ट्स के मताबिक मौत की सजा पाने वाले कुछ भारतिय बेहत समवेदन शील पर योजना पर काम कर रहे थे। क्यूं किया गया गिरफतार इन आठ लोगों को कतर की खुफिया एजेंसी ने 30 अगस्ट 2022 को गिरफतार किया था। ना तो कतर अधिकारियों और नहीं नई दिल्ली ने भारतिय नागरिकों के खिलाफ आरोपों को अभी तक सारवजनिक किया है। रिपोर्ट्स के मताबिक आठ लोगों को कतित तोर पर जासूसी के आरोप में गिरफतार किया गया था। 25 मार्च को आठ भारतिय नौसेना के दिगजों के खिलाफ आरोप दायर किये गए थे और उन पर कत्री कानून के तहट मुकदमा चलाया गया था। अब सवाल यह उठता है कि अब भारत के पास क्या क्या कानूनी विकल्प है। आईए, जानते हैं, एक विकल्प के तौर पर तो कतर की उपी कोर्ट में सजा के खिलाफ अपील या पुनर विचार या चिका दायर की जा सकती है। अगर मामले में उचित प्रक्रियाओं का पालन नहीं किया जाता है या अपील खारिज हो जाती है तो भारत सरकार अंतराष्ट्रिय न्यायाले का दर्वाजा खटखटा सकती है। कतर ने जिस गोपनिय धन्ग से मामले की सुनवाई की है, भारत उसे अंतरराष्ट्रिय नयाले में चुनोती दे सकता है। जानकारों के मुताबिक, अंतरराष्ट्रिय कानून में कुछ चुनिंदा मामलों में ही फांसी की सजा का प्रावधान है। 2017 में भारतिय नागरिक कुलभूशन जाधव को पाकिस्तान ने जासूसी के आरोप में गिरफतार किया था और मौत की सजा सुनाई थी। भारत सरकार ने इस फैसले को अंतरराष्ट्रिय नयाले में चुनोती दी थी और जाधव की फांसी पर रोक लग देई थी। क्या काम आएगा 2015 में हुआ समझोता भारत और कतर के बीच 2015 में एक समझोता हुआ था। इसके तहट कतर में सजायाफता भारतिय नागरिकों और भारत में सजायाफता कतर के नागरिकों को बाकी की सजापूरी करने के लिए उनके देश भेजा जा सकता है। 2015 में ही कतर के मंत्रिमंडल ने भी इस समझोते पर मुहर लगा दी थी। भारत कतर से इस समझोते के तहट आठ पूर्व नौसेनिकों को सजा पूरी करने के लिए भारत भेजने की मांग कर सकता है। कुटनीतिक तरीके से सुलजेगा मसला। विशेशग्य इस मामले में कुटनीती को सबसे बड़िया उपाय बता रहे हैं। भारत सरकार या पीडित परिवारों के पास बहुत सीमित कानूनी अधिकार हैं। इसे कुटनीतिक तरीके से ही हल किया जा सकता है। जैसे हमास के कब जैसे अमेरिकी माँ बेटी को चुड़ाने के लिए अमेरिका ने कतर से मदद ली, वैसे ही भारत सरकार को भी अपने नागरिकों को बचाने के लिए कोशिश करनी होगी. आजीवन कारावास में बदल सकती है सजा, विदेशी मामलों के विशेश अग्य केपी फैबियन का कहना है कि कतर भारतिय नागरिकों को फांसी की सजा नहीं देगा. उन्होंने बताया कि कुछ साल पहले कतर में फिलिपीन्स के तीन नागरिकों को जासूसी के मामले में सजा सुनाई गई थी. इन में से एक को फांसी और दो को आजीवन कारावास की सजा हुई थी. हालांकि बाद में फांसी की सजा को आजीवन कारावास और बाकी दो नागरिकों की सजा को 25 साल की जेल में बदल दिया गया अंतराश्ट्रिय दबाव आएगा काम मध्य पूर्व के कई देशों से भारत के अच्छे संबंध हैं भारत कतर के पड़ोसी देशों से मदद मांग सकता है या उस पर अंतराश्ट्रिय दबाव बनाने की कोशिश कर सकता है अगर कोई बड़ा देश मध्य स्थता करता है तो पूर्व नौसेनिकों की रिहाई का रास्ता खुल सकता है इसके अलावा नागरिक समाज, संगठनों और कतर में काम कर रहे प्रतिष्टित भारतियों के जरिये भी दबाव बनाने की कोशिश की जा सकती है है ना जानकारी बेहद महत्वपून इसके बारे में आप में से बहुतने अभी तक नहीं सुना होगा हमारे साथ यूँ ही जुड़ी रही है और आगे बनने वाले वीडियो में हम और भी महत्वपून जानकारी आप तक साजा करेंगे जो इससे भी ज्यादा रोचक होंगी क्रिपया हमें अपने कमेंज के द्वारा विचार जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसा हमारा निवेदन है धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद